Hello everyone, welcome to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Simple Plazo की cutting. तो सबसे पहले कपड़े को हम डबल फोल्ड करेंगे और इसमें फिर एक फोल्ड हमें और देना है। और फोल्ड हमें कितना देना है ये आप प्लाजो के घेरा के हिसाब से रखिए कि आपको कितना लूज़ प्लाजो रखना है। तो कम से कम कमर से ज़्यादा ही होना चाहिए, जितनी आपकी कमर है उसमें से ढाई या तीन इंच एक्स्ट्रा रखिए। और इस वाले प्लाजो को मैं जो है ना बिल्कुल लूज़ Simple Plazo है तो पूरा ही एक फोल्ड जो है हमने दे दिया है, ऊपर इलास्टिक आएगा तो ये अच्छे से हमारा लूज़ जो है Simple Plazo बन जाएगा। और सबसे आसान तरीका है ये। और अब हमें प्लाजो की लेनी है लंबाई, तो जितनी आपकी तैयार लंबाई है ऊपर इलास्टिक मोड़ने के लिए दो इंच एक्स्ट्रा रखिए और नीचे मूरी के मोड़ने के लिए जो है ना एक इंच एक्स्ट्रा रखिए। और अब यहाँ पे रखनी है मूरी प्लाजो की, तो मूरी आपको प्लाजो की कितना खुला आपको रखना है वो आप अपने हिसाब से, तो मैं ये दस इंच का रख रही हूँ। दस इंच नीचे हमने जो है प्लाजो की मूरी ले ली। और अब हमें जो है ये देखिए ये दो इंच जो है इलास्टिक के लिए निशान लगा रहे हैं। वैसे इसमें ले लिया था हमने पहले से ही पूरा ही लंबाई जो है, तो ये दो इंच इलास्टिक के लिए ज़रूर छोड़ना है। तैयार अगर आपका जितना है तो दो इंच इलास्टिक मोड़ने के लिए ये छोड़ना है। और अब हमें लेना है आसन। तो आसन हमेशा खुली वाली, जो हमारे प्लाजो की जो खुले वाले साइड ना किनारी वाली, उस साइड लेना है। और यहाँ से हमने क्या किया है, अंदर की साइड तीन इंच जो है अंदर के लिए रख लिया है, सिर्फ प्लाजो का आसन की जो गोलाई देने के लिए। ये देखिए तीन इंच का जो है पीछे को हमने हटा लिया है, यहाँ से इस तरह से लाइन जो है ड्रॉ कर ली। और आसन लिया है सोलह इंच। और आसन जो है वो डबल एक्सल आप बना रहे हो या एक्सल बना रहे हो उस हिसाब से होता है। और ये वाला Plazo XXL है तो इसलिए इसमें मैंने सोलह इंच लिया। और अगर आप एक्सेल प्लाजो बना रहे हैं तो उसमें आप पंद्रह या साढ़े पंद्रह ले सकते हो। और अब हमें जो है जहाँ से हमने आसन की गुलाई दी है वहाँ पे इंची टेप रखना है और जहाँ पे हमारा मूरी का जो मार्जिन है नीचे तो वहाँ पे रखना है। और हल्की सी हमने ना यहाँ पे देखिए गोलाई में इसको लिया है, तो देखिए कितने अच्छे से ये मार्किंग इसकी हो गई। और इसको अब हम कट कर लेंगे। आपके पास स्केल है प्लाजो वाला तो आप उसको भी रख के जो है मार्क कर सकते हैं, तो वो भी और भी ज़्यादा आपका आसान हो जाएगा। तो अब देखिए मैं प्लाजो को कट कर रही हूँ। और इसको सिलने का बहुत सिंपल तरीका है, आप जैसे ये प्लाजो रखा हुआ है वैसे ही रखें और इसको ना एक तह को खोलें और दोनों आसन के जो दोनों साइड है ना वहाँ पे आप, आप सिलाई लगा लें। उसके बाद फिर मूरी को आप फोल्ड कर लें और बस फिर उसके बाद इलास्टिक हमें लगाना है और एक सिलाई लगा के आपका सिंपल जो प्लाजो है ना वो बन जाएगा। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप वीडियो में फ़र्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है ना जल्दी से मिल जाए। तो देखिए प्लाजो जो है वो मैंने अब स्टिच कर लिया है। तो बस जी, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।